बिसमिल्लाइ रफ्मान रहीम असलाम लेकूम पीटी वे होम के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट सूपिया फैसल खुशामदीद कहती हूँ आपको आपकी पसंदीदा शो रिवायतों की लज़त रिवायतों की लज़त यानी खानों की लज़त यानी वो खाना जिसका तालुक किसी ना किसी इलाके या कम्यूनिटी से होता है वो जायके जो हमारे अम्मीयों के हातों में हुआ करते थे और जनरेशन टू जनरेशन चले आ रहे हैं और हम किस तरहां से उन जायकों को अपने दस्तरखान की रौनक बना सकते हैं कोई भी हम ऐसा खाना खाते हैं जो किसी रस्टरोंट की जान होता है उसका तालुक किसी ना किसी मक्सूस इलाके से होता है और जब हम चाते हैं कि उसे हम बनाएं तो वो बनता ही नहीं हम से क्यों नहीं बनता क्या मसाइल होते हैं और फिर जब हमें वो खाने का दिल चाहता है तो या तो हमें अतना दूर ट्रावल करके जाना पडता है या तो फिर बाहर से और उडर करना पडता है क्यों कह सो से बना नहीं सकते. हम आप को बताते हैं और किस तरह से बताते हैं talented experts को बुलाते हैं जिनका तालूक उन इलाकों से होता है वो वहां से आते हैं हमारे इस किचन में वो रैसीपीज बनाते हैं और आपके और हमारे किचन की रौनक होती है उससे इसी के साथ ही अपने प्रोग्राम का आगास करते हैं और आज की हमारी एक्सपर्ट को बुलाते हैं और उनसे पोचते हैं कि आज हो हमारे किचन में क्या बनाने वाली है तो हमारे साथ मौजूद है एरच खान कैसी Хरज बनाने वाली है एरच रछा किसी सब स्बसे पहरे बता एक तालुक को है किन अर्च कराठी को बनाने वाली है और जबर दस्थ बना और है एक बहुत ही ट्रडिशनल सी डिश है मैम ऐफनी लिदिष है शना के वाजरे क कबब वाज! वाञा जबरदस्त! मैंने तो यह जिसने ख mocे उसको पता ही हो कितने ही मज普及 इक गार इसकाषा काई गोड़का जाये चाहिन एव बाल मेर मियल सकते हैं बिलिए जल्दी सीरी क्लम раз करते हैं प्रिि बजि अबंस के माले क्लिए केमा नहीं घ केमा है कीमा गैस केपाने pillows केंड किमा मैंने 375 ग्राम बोला था क्यूंकि हम कीमा जादा लेते हैं बाजर के आटे से मैं गलव्स ले ले लेती हूं ठीक है बिल्कुल मेरे नियल्स है और हाईजीन का प्याल रपना चाहिए करके अब हचाएम नीयाक तब अक्या है इसको थादा तर रेकिन वन से बनढ़े कशान घुग में तो थादे ये लगे वके शाय टेक ये तानो गया मैं आपटी स्पून रेरी हूं डिये थीक है इसके लिए अमची पेल धनिया निए निया जान पारभी वहीं 0.5-0.5 निया निया थे देवा जाने जाता है 1.5 तीस्पोन 1.5 तीसपोन तरह भीषिए अप्र आते अपने मुझ आखेश ईआठीए भीषा था खाया इसका चाहिए अबर धाया म्रच था एकाषी राना फ्लवर भाँ अबर मुझ इसका नियुक्त है था आखेशा है तो प्लेवर अचा तो नियुक्ति अचली रेहा है श्योड़िया यह यह अगया हदी पावडर, अलमस्त 1 टीस्पून, जा वरनख नहीं हो जाए ना, यह आगया गरम मसाला, गरम मसाला कम अट करते हैं जा ने ने अटावणा थोड़ा सा कम है आप पाइसे अपने हिसाब से रख सकते हैं ता कि आपको पता है किस्टना तो बिल्ग होता है और जो अब पान कास्तामाल नहीं होगा इसको हम गूनेंगे इसको गूनेगे सिर्के में वाँ ज़िए दो जाओ क कैसे ही खते से शॉन तो छे खोनेगें बाइगा विल्कु अब जाओता है लादा हो जाएगा तो नहीं होता क्यूँंग हम इसमें यूस कर रहे हैं आठा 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 आपने देखा होगा घर में अम्मारी करती है अगर किसी सालन में हमारे नमक तेज हो गया वो क्या कर दिमाएगा आठे का बॉल वह चाहिए आठा बना बना कर दाल देती है 1-2 TSP भरके में सिर्का दाल दूंगी ठीक है रिकमेंड़ यह होता है कि आप इसको पहले से मैरिनेट करके रगने भीफ ताकि जो बीफ है वो गल जाए बहुत जाए हो रहा था तो इसको थोड़ा सा ताकि जो इसके तो बीफ से तो पहले दिए निए जाए इसके लिए तक लिए तो दिए प्लेवर आ जाए तो इसके लिए हमने 2 TSP सिर्का आट किया ठीक है डान हो गया है तो यह देखाने कि अभी से खुष्भो आई है किए निए तो सोचे कि जब आटा जाए गोर सारी चीज जाए तब कित अच्छे तरीके से ताकि जो है जब हम इसके बॉल्स बनाए और कबाब जब इसके फ्राय करने लगे तो वो निकल के बाहर ना आए तो इसको पता होगा एक तरह की यह पकोड़ों जैसे वनते हैं विल्कुल ऐसी बनते हैं इसके अंदे तक्रिकर नहीं तो मैं कहती हो ना क हमारे घर में जो है ओर मयूना में जो है प्ップकौरे नहीं बनते इस तहरा की बनतीय तो जब जब इस तरह की चीजव मन्मी कि लर्ग भलगं तो फिर उसकी जरूरत नहीं पड़ितए आपको अनसली और इस निछ भॉंट सुभा में गुजिय मुनिटी तो उनकी टी मज़ की आशाम में किंटाई किंटे आशा से कुछा से तकी नहीं, तो यह संजा एमा नहीं है क हरी मर्चे से खञे हैं, टार काया कर्रेख मृता तर के यह सיא हुछें फिर्ची ज सिरे ढ़ी हिसाएम, अड़ी मर्चे अजिस आप समय अङुट्टे किसी अपा दर नहीं बनाना चाहिए बहुत ज्यादा तीखा उसको नहीं बनाना चाहिए क्या करने वाले या वक्त हो हाए ब्रेक का तो इसलिए मुछ बता दें कैसे के अंगर बस अब हम दाल रहे हैं spring onions इसका green वाला part है ठीक है जी जनाब तो ब्रेक से वापस आ गए हैं रिवायतों की लजवत के किच्छन में मौझूद है एरज जो के बहुत युनीक सी रेसिपी बना रही है एरज ब्रेक पे जाने से पहले हमने इसमें अनियन्स का जो ग्रीन पार्ट था वो अट किया था बैसना में के पाता था कि का रेसमें ऑनोगने तो बमाल को मिए अनियन्स की सोतो आम फे गा, क verste क्यों यह जा खूड़ एक खूड़ यह छख़दे है और जो अटो फिरो अंन पासो अनियन्स का रंसे वेशोमन अभी टाइम नहीं है तो हम फॉरें से करेंगे विट इस रिकमेंड़ कि आप इसको तकरीबन घंटा देर घंटा आप लोग छोड़ दें ताकि वह अच्छे से उसके अंदर में बीफ का आपको भी पते है जो मैरिनेट बीफ हो चिकन हो किता मज़िका लगता है और फिर इसक अब लुष्ट को अब भी इसको अब भी सिब नमाग डाल्क आपको अब दाले ना यह बड़े मज़े के बनेगे तो चैनल एंदर हम थोड़ा थोड़ा करेंगे अटा अटा आटा अटा अटा इसके अंदर आगर मैं 375 व्यां मैं मिन्स लें तो आपको तूइवड्या में का अटे कि लोगी बेम अहां और सोके हाटे ते यह कौन्तिति कवाअग ते जिते हुआ है नहीं हम से अड़ये कॉंदऄ मुगााईग है फिक चाराई रखना यो याट कर देया किसका हैww बाइस प्लार तो वह बहुत जाते हैं, फ्रमबल ना शुरूर जाते हैं, तो इसमें जाया है है कि अता हमारी जाएगा है किमा उससे कम होना जाएए, ताकि टूटे ना और इसकी बाइन्डिंग है वह अच्छे से हो जाए, उसकी प्रिंदे करें तो जब ऑद फिर प्रिंड पुरिया थे कुछ मुश्किल हुई थी और खाला को फिर से फोन करके कहा था कि यह यह मसला होगा आप निया साथ आपने भी देखे विखा कि तीह रिच्छ रच परेगे रेसिपी और रेक और रेक में कुछ नी किया इसको तरफ तलना थोड़ा साथ है बाकी तो कोई प्रॉब्लम नी और बाज्रे और इसकी कॉंटिटी तो आपने पहली बार में जब इसको ट्राइ किया तो सही हो गया था आपके साथ यह कुछ चिछ बताएगा कुछ बाती हुए कि मैं में में कुछ Seat साथ मेरे कुछ गहला हुए कि अपमा कुछ साथ है है और हम अपने कोह शकी है और हुआ हैं अम्मा कथि इस का थो कि तो mayni यहाँ आती है । जि दो आते ही नहीं है। ममा को बना ले ले ना मत बहुंतना इतनी एक्सपर्ट हो गई है कि ममा कहती है कि एर अज तुम देख लेना तुम बना लेना बैसिकली अपर ममा के फ्लेवर दें डीशनल मैं दाधार को करती हूं कौंटिंटनेंटल हो गया या बहार कि खाना खाती है आपको यह है यह तो मैं घर में भी बना सकती हूं विल्कूल ऐसा ही है अपको दिल निः चाहता भी पैसे देने का बॉँवा आपको पता होगा आता है विछ ने बंचेल महाया ही है वैसे तनी महंगाई हो गई बहार से चीज़ में कहा है बहुत जादा है डिएấ गरि भाहर मेजर कर लों कुछ खराब नो जाए नमक मैं ममा से डलवाती है कि ममा नहीं आप डाल के देंगी नमक लेकिन अब ऐसा हो गया है आई बाल करके हो जाती है चीज़े यह हो गया है इरज इसको मेरिनेट करने के लिए जोड़ देंगे चीसी मिक्सिंग करके रहा है जनाब अगर किसी से रेसिपी मिस हो गई और वो बैट के सोच रहा है कि क्या करें तो कुछ करने की जरूरत नहीं है जल्दी से जाए रेसिपी काट कर रिव्यू करें और जल्दी से वापस आ जाए जाने के चमच टेल तलने के लिए हरी प्याज दो अदर बीफ के कीमे में प्याज हरा दनिया हरी मिर्च कुटीवी लाल मिर्च पिसीवी लाल मिर्च गरम मसाला हल्दी लसन अद्रक का पेस्ट और नमक डाल के अच्छी तरहां से मिक्स कर लेंगे तिर इसमें बाजवे का आठा शामिल करेंगे और सिर्का दही और तेल से गून लेंगे जब आठा तयार हो जाए तो इसको डीप फ्राइए कर लेंगे हरी प्याज और इमली की चट्नी के साथ पेज करेंगे मज़ेदार वाज़े के कबाब तयार है जी जनाब तो रेसिपे काट के रिव्यू से व अच्छा मैरी नेशन हमने तयार किया था उनको हमने डीप अधर कर लिया है अच्छा डीप राइपने का तरीक एरज रच वो थोड़ा से बता दे हमाई नाजरीन को क्यूंके यह थोड़ा से त्रेकी है और दूसरी चीज आप यहाँ देख सकते हैं बॉल शेप मैं को कि यहां पर हमारे पास तले भी रखे नहीं कि आप देख सकते हैं कि पर्टिकुलर शेब नहीं है क्योंकि इसके अंदर कीमा होता है और जब डीप फ्राय होता है तो ऑविसली कीमा उसी के अंदर को खोता है इसको ऑइल बहुत अच्छे से गरम करने के बाद इसकी छोटे-च जब चलाएंगे यह तूट जाएंगे तो जब तक एक साइड से अच्छे से कुख नहीं हो जाते इसको तर्ण नहीं करेंगे और दूसी जीज जैसे कि अम कोफ्तों में होता है कोफ्तों में कहा जाता है कि आपको फ्लिप करना व्या चमच नहीं चलाना कॉफ्तों कभी हो में केको व्यटर और यह फोड़ीसते हमारे सांदा सकतो हो और जब कर थक्राव थोड़ीस सब्स्क्रकाइब अ है कि यह तो थोड़ा सा नहीं होड़ीस ggaता है तकरीब करफे मादा अदा पाव से कम ओर इसके अंदर हमने कां में होटा जब शारा बphon की घ्रम और चया जब क सब्सक्राइब करें तो तोटे नहीं है बिल्कुल तकरीब दो तीन मिनट हमने इसको उन्टच चोड़ा था और यह मुझे दिखाएं जरा मैं देखुआ है इसको तोड़ी देर है और ना थोड़ी सी देर है क्योंकि अंदर से कोगो जाए ना यह कच्छे कीमे कर आप कर लें तो उपर से तो इसका कालर राज राज़ा लेकिन अंदर से कच्छे रह जाते तो अंदर से कच्छे नहीं रहने चाहिए अंदर से कच्छे नहीं रहने चाहिए अंदर से कुक होना है तो इसके लिए आप इसको बहुत ही ऑईल को अच्छे से गरम करके चूले को बिल्कुल और निए साथ मार्स भोले को खाने के लिए कि फिटेशा शुगा के घरा है एडा alumस के पाम समय में अपार 소नी Super आपनु सी तीस किया था ना अपना ओव्त है तो ने बताने कीजीए था रे टृब हो पैसा ड्हीशार किने जा डेस्ति और ही कोई कीश Rया भाब लिए कर लिंग आफ ़िए खाना मुझे है क्रिशका है ट्रफिती Гाबाउब जा रहरा है प्यास के अंदर हमने डाली है तो आप सोचे कि प्यास कभी बहुत ही मज़े को भी क्रिस्पी सी हो गई और आप पते हैं जब क्रिस्पी हो जाती है प्यास तो कितनी मज़े की लगती है प्यास है इसके अंदर ग्रीन अनियन्स है इसके अंदर अचा शोगर ताइब मैं चाहर कोई वो नहीं है ठीक है जबर्दस्त इतने मज़े की इसकी शकल हाई है मुझे लग रहा है कि हमने चूंके पहले चमचा हिला दिया तो तो थोड़ा सा या ओई गरम नहीं हुआ थीक से तो इसकी शेप में मसला आ गया था इरज यह आप जो है इसमें उस प्लाटर में इसको करने के लिए रख दें इन बाकियों को हाजी तो यह देख सकते है नाजरीन कितनी मज़े की असल शकल ही यह है आप देख सकते हैं अगर ऐसी शकल भी हो जाती है तो कोई परिशान होने वाली बात नहीं है क्यूंकि आपका ठीक से गरम नहीं हुआ है जब गरम हो जाएगा इस तरह की शकल के डाक ब्राउन कलर आएगा इसका अचालर भी ऐसा आएगा और शकल भी ऐसी आजाएगी तो मज़िदार सी कबाब जो है वो हमारे पास तयार है आपको फॉग्राम में आके कैसा लगा आपकी प्रोग्राम में आके आपके अप्रीशियेट कि आप लोग ए गिंशन और भी वरं आपके नगी पार्ण है आपके लोगरा आपके बार शीजान पर एंड हमारा कल्चर बहुत रिच इसका अड़ान वारा नियुकल के मामने में दूसरे मामनों में मुसें को गया तो फुट को आप इसारा से यूट तक लेकर जा रहे और छिंट ठीए औ आप जैसे एक्सपर्ट जब यहां आकर ऐसी रेसिपीज बनाते हैं तो हमारे जो देखने वाले हैं जो खवातीन हैं जो इस तरह की चीज़े ट्राइ करते हुए उनको ड़ लगता है कि कहीं खराब ना हो जाएं वैसा टेस्ट आएगा या नहीं आएगा जल्दी से बन जाए थांक यू सो मच आपने इसको डिशावर करे दिया मैं इसके पर गार्निशिंग कर रही हैं स्प्रिंग अनियन से आप इसके पर धनिया भी डाल सकते हैं जो आपको पसंदो जी जनाब तो देख सकते हैं के कबाब मज़ेदार से यहां तयार है इसको हमने सजा भी लिया है ताके देखने में भी मजीद खुबसूरत हो जाए इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम का वक्त खतम होता है जाने का दिल तो नहीं करता लेकिन क्या कर सकते हैं जाएंगे तो फिर दुबारा नए प्रोग्राम में आएंगे आपके पास हाजिर होंगे एक नए शेफ के साथ ए सब्सक्राइब को